Hello guys, welcome back to channel I tech world AKTU। आज की वीडियो लेक्चर अपने OOPs with Java subject unit number 5 को कंटिन्यू करने वाले हैं। ओवरऑल हमारा ये लेक्चर नंबर 33 है एंड ये जो हमारी यूनिट का नेम है वो है Spring Framework and Spring Boot. Basically इसका Syllabus 2 पार्ट में डिवाइडेड है। पहला जो पार्ट है वो है Spring Framework से रिलेटेड, दूसरा पार्ट है जो है स्प्रिंग बूट से रिलेटेड। सबसे पहले हम पढ़ेंगे Spring Framework क्या होता है, उसके बाद हम स्प्रिंग बूट का, अ, मॉड्यूल्स का इम्प्लीमेंटेशन देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी टाइम वेस्टिंग अपने पहले टॉपिक जो कि है what is Java framework. So Spring क्या है, एक स्प्रिंग क्या है, वो जावा का फ्रेमवर्क है। अब जावा का फ्रेमवर्क यानी जावा फ्रेमवर्क क्या होता है, हमें ये समझना सबसे जरूरी है। तो जावा फ्रेमवर्क क्या होता है ये आपसे एग्जाम में नहीं पूछेंगे, बट आपको पता होना चाहिए कि जावा फ्रेमवर्क होता क्या है। तो एक बार इसकी टेक्निकल डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। A Java framework is the body of predefined codes used by programmer to develop applications on the web. तो जावा फ्रेमवर्क क्या होता है, एक ऐसी बॉडी होती है किसकी, प्री डिफाइंड कोड्स की, या फिर या, आ, या फिर pre written codes, pre defined codes बोल सकते हो, या फिर प्री रिटन कोड्स जो यूज करे जाते हैं प्रोग्रामर्स के द्वारा, किस लिए, किसी भी एप्लीकेशंस को बिल्ड करने के लिए, किसके ऊपर, वेब के ऊपर, ठीक है। तो जावा फ्रेमवर्क क्या होता है, एक ऐसी बॉडीज होती है किसकी, प्री रिटन या प्री डिफाइंड कोड, मतलब ऐसे कोड जो पहले से लिखे हुए होते हैं जिससे कि हमारा एप्लीकेशन डेवलपमेंट है वो इजी हो जाता है, right. So these frameworks in Java development are classes and functions that control hardware, process input and communicate with system application. तो ये फ्रेमवर्क करते क्या है, ये फ्रेमवर्क जावा में क्लासेस एंड फंक्शंस की फॉर्म में लिखे हुए होते हैं जो हेल्प करते हैं किसी भी हार्डवेयर को, प्रोसेस इनपुट को या फिर सिस्टम एप्लीकेशन को कम्युनिकेट कराने के लिए, ठीक है। तो जावा फ्रेमवर्क क्या होता है ये आप समझ गए होंगे, एक प्री रिटन या फिर प्री डिफाइंड कोड्स होते हैं, ठीक है, जिन्हें प्रोग्रामर यूज करते हैं किस लिए, एप्लीकेशंस को डेवलप करने के लिए, ठीक। तो अब स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि हम जावा फ्रेमवर्क को यूज क्यों करते हैं, हमें जावा फ्रेमवर्क का यूज भी पता होना चाहिए। तो देखो, it's time consuming to build big Java application from the ground up. अगर हमें कोई जावा एप्लीकेशन बनाना है, बहुत बड़ा कोई एप्लीकेशन है, उसको अगर हम शुरू से बनाएँगे, इनिशियल स्क्रैच से बनाएँगे, पहली लाइन का कोड हम ही लिखेंगे without any boiler plate code, तो वो काफी डिफिकल्ट और काफी टाइम टेकिंग हो जाएगा, ठीक है। बट अपने एप्लीकेशन में किसी भी फ्रेमवर्क को इंटीग्रेट करना क्या करेगा, फ्रेमवर्क को इंटीग्रेट करके हमारी जो डेवलपमेंट की स्पीड है वो इंक्रीज हो जाएगी, जिससे कि data retrieval, data security and privacy, ये सारे फीचर्स हैं, कौन प्रोवाइड करता है, फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है, ठीक है। And to avoid having to constantly start from scratch with new projects, the final Java frameworks already have many of these functionality built in, ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ता है, कोड लिख रहे हैं, शुरू से कोड लिख रहे हैं, तो सारी फंक्शनलिटी हमें खुद से क्रिएट करनी पड़ती है। बट Framework की मदद से हम वो सारी फंक्शनलिटी उनमें ऑलरेडी एग्जिस्ट होती हैं, ठीक है। तो कई सारे फ्रेमवर्क्स होते हैं जावा के, जैसे कि आपका स्प्रिंग है, दूसरा हाइबरनेट, ग्रेल्स है, अपाचे हडूप है। तो ये बहुत सारे फ्रेमवर्क्स हैं। ऐसा नहीं है कि जावा का एक ही फ्रेमवर्क है, बट सबसे जो मोस्ट पॉपुलर है, नंबर वन टॉप पे है, वो है स्प्रिंग, ठीक है। और स्प्रिंग, इसलिए हम स्प्रिंग को फ्रेमवर्क्स और फ्रेमवर्क भी बोलते हैं। इसके अंदर कई सारे मॉड्यूल्स आते हैं, जैसे जो पहला पार्ट है Spring Framework, यह है फ्रेमवर्क्स ऑफ फ्रेमवर्क, और जो दूसरा पार्ट है स्प्रिंग बूट, ये क्या है, ये एक मॉड्यूल्स है किसका, फ्रेमवर्क का, ठीक है। अब बात करते हैं एडवांटेज क्या होते हैं Java Framework यूज करने का। तो पहला एडवांटेज है Java Framework सिंप्लीफाइज कोड, ये कोड को सिंप्लीफाई कर देता है। दूसरा है Java Framework offer you multiple options for development, ये काफी सारे ऑप्शंस देता है डेवलपमेंट के। तीसरा है Java Framework provide security and reliability to web application, जो भी हम वेब एप्लीकेशंस बना रहे हैं उसको सिक्योरिटी एंड रिलायबिलिटी प्रोवाइड करता है क्या, Java Framework. नेक्स्ट है आपका हैज लार्ज फोरम्स और एक्सटेंसिव सपोर्ट ग्रुप। तो इस फ्रेमवर्क को बहुत सारे लोग यूज करते हैं, तो इसकी सपोर्ट ग्रुप है वो भी अच्छा है, कहीं अटकते हो तो आप इनसे हेल्प ले सकते हो। And at last complete the task with enhance efficiency. तो किसी भी फ्रेमवर्क को यूज करेंगे तो कोड ऑलरेडी प्री रिटर्न होंगे, जिससे कि हमारी एफिशिएंसी है वो बढ़ जाएगी, ठीक है। इतना समझ में आया कि हम जावा के फ्रेमवर्क को क्यों यूज करते हैं। तो अब मूव करते हैं अपने नेक्स्ट एंड मेन टॉपिक जो है हमारा Spring Framework. देखो यूनिट नंबर फाइव आपकी काफी बड़ी है, काफी इंपॉर्टेंट यूनिट है ये जावा के पर्सपेक्टिव से। तो जो जो टॉपिक मैं इसमें करा रहा हूँ सारे टॉपिक कवर कर रहा हूँ, सारे इंपॉर्टेंट कवर कर रहा हूँ, तो आपको इनमें से कोई भी टॉपिक नहीं छोड़ना। अगर आपने एक भी टॉपिक छोड़ा तो ये आपके लिए ही नुकसानदेह होगा, ठीक है। तो जो जो टॉपिक मैं करा रहा हूँ आपको सारे टॉपिक करने हैं, ठीक है। तो Spring Framework क्या होता है? Spring Framework make the easy development of Java EE applications. अब ये जावा ईई एप्लीकेशंस क्या होता है? यूनिट नंबर वन में जैसे ही हमने OOPs with Java स्टार्ट किया था तभी हमने अब आपको बताया था जावा एंटरप्राइज एडिशंस बोलते हैं इसको, ठीक है। तो ये जावा का ऐसा एडिशन है जो एंटरप्राइजेस के लिए काम करता है, यानी कि वेब एप्लीकेशंस को बनाने के लिए काम करता है मेनली, ठीक है। तो जावा एंटरप्राइज एडिशंस के अंदर जितने भी हम एप्लीकेशंस बनाते हैं, फॉर एग्जांपल कैलकुलेटर बनाया, टू डू लिस्ट बनाई, ठीक है, उसके डेवलपमेंट को इजी करने के लिए हम Spring Framework को यूज करते हैं, ठीक। सेकंड पॉइंट क्या है, it is helpful for beginners and experience person. जो भी हेल्प, ये हेल्पफुल रहता है जो भी शुरुआती तौर पर जावा को यूज कर रहे हैं, इवन जो एक्सपीरियंस है उनके लिए भी काफी हेल्पफुल रहता है, ठीक है।
अब नेक्स्ट पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, it was developed by Rod Johnson. नाम याद हो जाना चाहिए अभी, रॉड जॉनसन इन 2003। 2003 में रॉड जॉनसन ने ये डेवलप करी थी, तो काफी पुराना फ्रेमवर्क है ये। ये जो डेट है एंड जो नेम है ये स्प्रिंग के लिए, ठीक है। जावा और स्प्रिंग में कंफ्यूज मत होना, जावा को ऑलरेडी हम इंट्रोडक्शन यूनिट नंबर 1 में कवर कर चुके हैं, ठीक है। तो इतना समझ में आया। अब बात करते हैं मेन जावा में स्प्रिंग जो फ्रेमवर्क है उसकी डेफिनेशन का। और स्प्रिंग का जो लोगो होता है वो देखो ये वाला है, इसको चाहो तो आप बना भी सकते हो और अच्छी एक इफेक्ट पड़ेगा एग्जामिनर के ऊपर, ठीक है। ऑलरेडी, अ, स्प्रिंग जो है उसका ये लोगो है, ठीक है, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, राइट। अब बात करते हैं स्प्रिंग की मेन डेफिनेशन की। अगर 2 मार्क्स में क्वेश्चन आए स्प्रिंग क्या होता है, तो आपको ये लिख के आना है। क्या लिख के आना है? Spring is a dependency injection framework. Spring is a dependency injection framework to make Java application loosely coupled. अब Dependency Injection क्या होता है, ये हमारा मेन टॉपिक है, आगे हम इसको कवर भी करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो स्प्रिंग कोर बेसिक्स पढ़ रहे हैं अभी हम, फिर स्प्रिंग Dependency Injection कॉन्सेप्ट और Spring Inversion of Control, ये टॉपिक अभी हम कवर करेंगे, ठीक है। तो स्प्रिंग क्या है, एक Dependency Injection framework है जो जावा एप्लीकेशंस को लूजली कपल्ड बनाता है। लूजली कपल्ड मतलब हमें जो जितने भी एप्लीकेशंस होते हैं उसमें से टाइटली कपलनेस एप्लीकेशंस की रिमूव करनी होती है, यानी एक दूसरे से अट्रैक्शन जो होता है, एक दूसरे से कपल्सन जो होता है, क-, अ, दो कॉन्सेप्ट होते हैं कपल एंड कोहेशन, उनको रिमूव करना, ठीक है। तो कपल वर्ड से भी आप समझ सकते हो दो चीजें वो एक दूसरे के लिए अट्रैक्ट हो रही है, यानी इसमें हम जो मॉड्यूल्स की बात कर रहे हैं, मॉड्यूल्स एक दूसरे से काफी ज्यादा अटैच हैं, तो उनकी अटैचमेंट को रिमूव करना उसको हम बोलते हैं लूजली कपल्ड करना, ठीक है, एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट कम होना। अब next point, Spring is a light weight framework. ये लाइट वेट फ्रेमवर्क है, it can be thought as a framework of framework. जो मैंने आपको बोला था ये फ्रेमवर्क का भी फ्रेमवर्क है। अभी जो हमने नाम पढ़े थे ना, हाइबरनेट, ग्रेल्स, अपाचे, हडूप, इन सब के ऊपर है ये फ्रेमवर्क का भी फ्रेमवर्क है, नंबर 1 फ्रेमवर्क है। और स्प्रिंग बूट भी एक इसका एक अंदर फ्रेमवर्क ही आता है, और स्प्रिंग बूट का भी फ्रेमवर्क क्या है, स्प्रिंग है, ठीक है। तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना, क्यों? क्योंकि ये क्या करता है, इन सारे फ्रेमवर्क को सपोर्ट प्रोवाइड करता है। किस किस को, स्ट्रट्स है, हाइबरनेट है, टेपेस्ट्री है, ईजेबी है, जेएसएफ है, ये सारे फ्रेमवर्क है किसके, जावा के, ठीक है। बट नंबर 1 फ्रेमवर्क कौन सा है, स्प्रिंग। सो इसीलिए हम इसको पढ़ रहे हैं। The framework in broader sense can be defined as a structure where we find solution of the various technical problem. The Spring framework comprises several modules such as IOC, AOP, DAO, context, ORM, web, MVC, ठीक है। तो ये जितने भी टर्म है इन सबको अभी हम आगे कवर करेंगे। अभी के लिए बस इतना याद रखो, फ्रेमवर्क क्या होता है, फ्रेमवर्क प्री रिटर्न या फिर प्री डिफाइंड कोड्स होते हैं, ठीक।
अब बात कर लेते हैं इसकी एडवांटेज की, क्योंकि देखो स्प्रिंग में आपसे पहला टॉपिक जो पूछेगा वो स्प्रिंग के कोर बेसिक्स ही पूछेगा। तो स्प्रिंग से कोर बेसिक Framework क्या होता है वो हमने पढ़ लिया, स्प्रिंग के कोर बेसिक्स भी हम पढ़ लिए, तो हमें एडवांटेज भी पता होना चाहिए किसका, Spring Framework का। तो हालांकि इसके काफी सारे एडवांटेज हैं, बट हम मेन टॉपिक्स की बात करें तो पहला है प्री डिफाइंड टेम्पलेट। बिल्कुल अगर Framework है तो उसमें प्री डिफाइंड टेम्पलेट तो होंगे ही होंगे, ठीक। स्प्रिंग क्या करता है, JDBC Java database connectivity connectivity system, Hibernate, JPA technology, इन सब के लिए आपको बहुत सारा कोड लिखने की जरूरत नहीं है, इसमें ऑलरेडी जावा आपको प्री डिफाइंड टेम्पलेट्स देता है। दूसरा लूज कपलिंग। लूज कपलिंग यानी एक मॉड्यूल है जावा का, दूसरा मॉड्यूल है, उनके बीच में जो अटैचमेंट है उनको कम करता है, ठीक है, लूजली कपल्ड होता है। और ये किसकी वजह से होता है, Dependency Injection. नेक्स्ट टॉपिक हमारा बिल्कुल यही है, बिल्कुल कंफ्यूज मत होइए कि Dependency Injection क्या होता है, बिल्कुल इसको कवर करेंगे हम नेक्स्ट टॉपिक में। थर्ड है इजी टू टेस्ट। देखो जो भी हम एप्लीकेशन बनाते हैं जावा स्प्रिंग की मदद से, उनको टेस्ट करना काफी इजी होता है। Fourth light weight. Light weight होता है क्यों, क्योंकि उसमें पोजो इंप्लीमेंटेशन होता है। पोजो इंप्लीमेंटेशन ये भी हम कवर करेंगे। अभी बस बेसिक बेसिक समझते जाओ, आगे हम चीजों को और कवर करते जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट एडवांटेज क्या है, फास्ट डेवलपमेंट। जावा में Spring Framework को यूज करके हम डेवलपमेंट को फास्ट कर सकते हैं। सिक्स पॉइंट क्या, पावरफुल एब्स्ट्रैक्शन होता है। एब्स्ट्रैक्शन हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं OOPs के कॉन्सेप्ट में, तो इसमें एब्स्ट्रैक्शन होता है वो बहुत पावरफुल होता है। एंड सेवंथ क्या होता है, इसमें डिक्लेरेटिव सपोर्ट होता है, यानी कैशिंग, वैलिडेशन, ट्रांजैक्शन फॉर्मेटिंग, इन सब का अच्छा खासा सपोर्ट इसमें होता है, ठीक है। अब ये दो डायग्राम है, दो डायग्राम समझ लो, स्प्रिंग के कोर बेसिक्स में मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्योंकि इसमें मैं जो जो चीज आपको पढ़ा रहा हूँ एक भी चीज नहीं छोड़नी है आपको, डायग्राम, फिगर, मैप कुछ भी है, सब कुछ अच्छे से कवर करना है, ठीक है। तो अभी तक तो कोई एज सच मेन डायग्राम आया नहीं है, बट जो आया है वो काफी इंपॉर्टेंट है। पहला है आपका स्प्रिंग का आर्किटेक्चर, ठीक। तो स्प्रिंग के आर्किटेक्चर में क्या होता है, DI, IOC, AOP, AM, इन सबको हम पढ़ेंगे, बट अभी के लिए इतना याद रखो, जब जब आपसे स्प्रिंग के कोर बेसिक्स पूछे तो आपको आर्किटेक्चर बताना है। और दूसरा ये आपका Framework है, एक तरह से ये भी आर्किटेक्चर है, स्प्रिंग की रन टाइम Framework है। इसमें नीचे टेस्ट है, फिर बीन्स है, कोर कंटेनर है, फिर ये वेब कंटेनर है, ये एओपी है, ये सारी चीजें हम डिटेल में कवर करेंगे, बट अभी के लिए याद रखो कि ये जो फिगर है, पहला फिगर ये वाला आर्किटेक्चर का, दूसरा Framework का, दोनों अच्छे से आपको करने हैं, ठीक है।
तो मैं अब आपको बता दूँ स्प्रिंग में बेसिकली होता क्या है। अब जब भी हम वेब पे काम करते हैं तो हमारे पास क्या होता है, एक यूआई लेयर होती है, एक क्लाइंट होता है, फिर बीच में इंटरनेट होता है, फिर ये हमारे सर्वर्स होते हैं, या बैकएंड भी बोल सकते हो आप इसको, ठीक है। ये बैकएंड हो गया। तो यहाँ पे क्या है, H T M L, C S S, इनको यूज करके एक यूजर इंटरफेस बनाया जाता है। ये क्या करता है, ये रिक्वेस्ट भेजता है इंटरनेट पे, ठीक है, रिक्वेस्ट सेंड करता है। अब जो हमारे पास सर्वर्स हैं या बैकएंड है, उन पे जो रिक्वेस्ट आती है वो इसको रेस्पॉन्ड करता है। अब जो रेस्पॉन्ड कर रहे हैं मदद करती है वो Spring Framework मदद करता है, नहीं एक तरह से लॉजिक प्रोवाइड करता है, ठीक है। और ये क्या है, ये इंटरनेट क्लाउड है, राइट। अब क्या होता है, ये एमवीसी मॉडल, स्प्रिंग जो है एमवीसी यानी मॉडल व्यू कंट्रोलर, इसको फॉलो करता है, पीएचपी भी इसको फॉलो करती है। तो ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, एमवीसी इसको बिल्कुल भूलना मत, ठीक है। अब बात करते हैं अपने मेन टॉपिक Dependency Injection। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, 101% आएगा 7 मार्क्स में, और 7 में नहीं आएगा 2 में तो जरूर आएगा, ठीक है, क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अभी तक हम पढ़ते आ रहे थे, मेन हमने जो डेफिनेशन पढ़ी उसमें भी हमने पढ़ा कि स्प्रिंग एक Dependency Injection Framework है। तो अभी हमने Syllabus में भी देखा Dependency Injection concept, Spring inversion of control. तो देखो Dependency Injection क्या होता है, एक डिजाइन पैटर्न है। पहला पॉइंट, ये एक डिजाइन पैटर्न है, ठीक है। दूसरा इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। Dependency Injection डीआई भी बोलते हैं इसको, एक डिजाइन पैटर्न है जो क्या करता है, रिमूव करता है किसको, डिपेंडेंसी को from the programming code so that it can be easy to manage and test the application, ठीक है। सेकंड पॉइंट है इसका, Dependency Injection makes our programming code loosely coupled. Loosely coupled एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंसी उसको कम करता है, ठीक है। समझ के पहला पॉइंट एक डिजाइन पैटर्न है जो रिमूव करता है क्या, डिपेंडेंसी को प्रोग्रामिंग कोड से। दूसरा Dependency Injection क्या है, हमारी प्रोग्रामिंग कोड को लूजली कपल्ड बनाता है, राइट। अभी आपको समझ में नहीं आएगा, बट मैं अभी आपको एक, एक एग्जांपल दूँगा, उससे आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। एक पर्सन है जिसका नाम है रामू, ठीक है, ये अभी 10th क्लास में है। इसकी सिस्टर है गीता, तो ये दूसरा पर्सन है, ये अभी 12th क्लास में है। अभी रामू को इंटीग्रेशन कैलकुलस में इंटीग्रेशन डेरिवेशन नहीं आते, बट उसको स्कूल से होमवर्क मिला है जिसमें उसको कैलकुलस वाला पार्ट कवर कर रहा है, बट इसके लिए उसको उसको हेल्प लगेगी किसकी, अपनी सिस्टर की, जो कि ऑलरेडी 12th क्लास में है, ठीक है। ऑलरेडी आना चाहिए बट इसको नहीं आता, होमवर्क करके ले जाना, तो ये हेल्प लेगा किसकी, अपनी सिस्टर की, ठीक है। तो हमने एक इसका प्रोग्रामिंग कर लेते हैं, क्लास बनाई रामू नेम से, उसके अंदर हमने एक ऑब्जेक्ट बनाया गीता नेम से, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट है। उसके बाद हमने पब्लिक वॉइड do work, इसका कुछ वर्क असाइन करा इसको।
अब ये वर्क कैसे करेगा, इसको एक क्वेश्चन दे दिया गया इंटीग्रेशन का, एक दे दिया गया डिफरेंशिएशन का। टेंथ क्लास वाले बच्चे को आना चाहिए बट इसको नहीं आता, ये अपनी जब तक अपनी दीदी की हेल्प नहीं लेगा इसको नहीं कर पाएगा। इसलिए यहाँ पे गीता नाम का ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, ठीक। और अभी तक हम क्या करते हुए आ रहे थे, गीता नाम का ऑब्जेक्ट जैसे भी हमें क्रिएट करना हम इजीली न्यू कीवर्ड्स की मदद से क्रिएट कर सकते थे। बट यहाँ पे क्या है, इसको वो वर्क आता ही नहीं है, रामू को, इस पर्सन को वर्क नहीं आता, तो इसकी डिपेंडेंसी किस पे, गीता पे, ठीक है। अब गीता का भी अपना एक अलग प्रोग्राम है, ये भी एक अलग से क्लास है, क्लास गीता नाम से, जो कुछ काम करती है, ठीक है, समझ गए। तो इसका मतलब ये जो रामू है फर्स्ट पर्सन है, वो गीता नाम के ऑब्जेक्ट पर डिपेंड है, तो ये क्या हो गया, Dependency Injection, समझ गए ना। अभी डिपेंडेंसी वर्ड का मतलब अब आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। ऑल्दो हम चाहें तो जेएस में, अ, गीता को न्यू कीवर्ड की मदद से क्लास यहाँ पे डिक्लेयर कर सकते हैं, बट यहाँ पे हम ऑलरेडी क्लास डिक्लेयर कर चुके हैं, तो इसलिए क्लास रामू के अंदर हमने गीता नाम का ऑब्जेक्ट बनाया। जो यहाँ जो गीता नाम का ऑब्जेक्ट है वो भी एक क्लास है, इसलिए जो ये वाला जो प्रोग्राम है ये डिपेंड करता है किस पर, इस वाले प्रोग्राम पर। तो इसको हम बोलते हैं Dependency Injection. ये एक डिजाइन पैटर्न है, प्रोग्रामिंग को लिखने के लिए अलग-अलग मॉड्यूल बनाकर एक डिजाइन पैटर्न बनाया है, ठीक है। तो आपको एग्जाम्पल की मदद से चीजें और क्लियर हो गई होंगी, राइट। सो ये थोड़ी सी थ्योरी है, अगर आप इसे पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हैं। Every Java-based application has a few objects that work together to present what the end user sees a working application. When writing a complex Java application, application class should be as independent as possible of other Java classes to increase the possibility to reuse these class. इसमें बेसिकली क्या लिखा हुआ कि एक दूसरे की ऊपर डिपेंडेंसी है वो कम से कम होनी चाहिए, राइट। क्योंकि ये क्या है, एक मॉड्यूल हमने बनाया, अभी तो ये बहुत छोटा प्रोग्राम दिख रहा है आपको, बट, अ, जब हम वेब वेब एप्लीकेशन बनाते हैं तो हमें बहुत बड़े-बड़े प्रोग्राम लिखने पड़ते हैं। तो एक मॉड्यूल वन हुआ, ये मॉड्यूल टू हुआ, ये इन दूसरे के बीच में क्या है, ग्लूड है, ग्लूड माने चिपके हुए हैं, जैसे आप इस पॉइंट में पढ़ सकते हो। Dependency Injection डीआई, कई बार इसको वायरिंग भी बोलते हैं, helps in gluing these classes together at the same time keeping them independent, ठीक है। मेन पॉइंट है ये वाली लाइन, क्या है ये, ये जो है हमारे इंडिपेंडेंट तो है, रामू क्लास इंडिपेंडेंट है, गीता क्लास इंडिपेंडेंट है, बट इंडिपेंडेंट होते होते भी ये एक दूसरे के साथ क्या है, कनेक्टेड है। ये अलग क्लास में है, ये अलग क्लास में, फिर भी ये इंडिपेंडेंट है, बट फिर भी ये ग्लूड है। ग्लूड किसकी मदद से है, एक दूसरे पर किस मदद से चिपके हुए, Dependency Injection के कॉन्सेप्ट की मदद से ग्लूड है, राइट।
तो क्या है Dependency Injection जो आपकी मेन फंक्शनलिटी है प्रोवाइडेड बाय स्प्रिंग आईओसी। अब आया आईओसी, नया टर्म आ गया। Dependency Injection अभी समझा, अब आ गया आईओसी, ठीक है। आईओसी माने Inversion of Control, यानी अपना कंट्रोल किसी और को दे देना, ठीक है। यहाँ पे हम चाहते तो क्लास रामू लिख करके दूसरी क्लास बनाते, किसकी मदद से, न्यू कीवर्ड की मदद से, जिसका नाम हम रखते हैं गीता। बट यहाँ पे हमने ऐसा कुछ नहीं किया, क्योंकि हमें ऐसा करना पड़ता तो 8-10 लाइन प्रोग्राम में और लिखनी पड़ती इस वाले में, और अगर मॉड्यूल बनाते तो उसमें तो बहुत सारी लाइन लिखनी पड़ती। बट हमने ये सारी चीजें किस पर छोड़ दी, ये सारी चीजें हमने छोड़ दी Spring Framework के ऊपर, ठीक है। अब ये जो हमने अपनी सारी चीजें Spring Framework के ऊपर छोड़ दी, इसको हम बोलते हैं आईओसी, Inversion of Control। हमने अपना कंट्रोल Spring Framework को दे दिया कि भाई अब हमें कोई मतलब नहीं है, अब हम न्यू नाम से कोई क्लास वगैरह कुछ नहीं बना रहे। हमने एक क्लास रामू बना दी, एक क्लास गीता बना दी, एक ऑब्जेक्ट बनाया गीता नाम से, उनको Dependency Injection दे दी। ऑल्दो ये दोनों इंडिपेंडेंट है बट साथ में ग्लूड भी हैं, चिपके हुए भी हैं, और इसका जो कंट्रोल है ये अब तुम्हारे हवाले यानी स्प्रिंग के हवाले। इस कॉन्सेप्ट को हम बोलते हैं आईओसी। अगर हम चाहते तो इस काम को एक ही कोड की मदद से, न्यू कीवर्ड्स की मदद से क्लास क्रिएट करके कर सकते थे, बट हमने ऐसा नहीं किया। हमने जो कंट्रोल है Spring Framework को दे दिया। इस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं आईओसी, Inversion of Control, ठीक है। अब क्या है, ये किसकी मेन फंक्शनलिटी है, Dependency Injection और आईओसी दोनों ही टर्म एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है। Dependency Injection ही मेन फंक्शनलिटी किसकी, आईओसी की, यानी Dependency Injection की मदद से हमने तुमको कंट्रोल दे दिया। The Spring Core module is responsible for injecting dependencies through either constructor or setter, setter method. Basically DI जो है वो दो तरीके की होती है, अभी हम इसको पढ़ेंगे। And the design principle of inversion of control emphasize keeping the Java class independent. Same वही चीज है, यानी एक दूसरे के ऊपर, अ, ग्लूड भी रहते हैं बट इंडिपेंडेंट भी रहते हैं, और इसको हम जावा बीन्स की मदद से मैनेज भी कर सकते हैं। And Dependency Injection Spring also ensure loose coupling, एक दूसरे के बीच में लूज कपलिंग, यानी ये पहली क्लास, ये दूसरी क्लास, इन दूसरे के बीच में क्या है, लूज कपलिंग है, इसको इंश्योर करती है। क्या इंश्योर करती है, डीआई इंश्योर करती है। डीआई माने Dependency Injection। अब डीआई दो टाइप्स की होती है, पहला कंस्ट्रक्टर बेस्ड डीआई, दूसरा सेटर बेस्ड डीआई, ठीक है। ये काफी इंपॉर्टेंट है, अगर आपसे पूछ ले डीआई कितने टाइप्स के होते हैं या फिर डीआई क्या होता है, तो ये दोनों टाइप्स आपको लिखने हैं। अब क्या है, बेसिकली हम किसी क्लास को कंस्ट्रक्टर की मदद से इन्वोक करते हैं तो उसको हम कंस्ट्रक्टर बेस्ड डीआई बोलते हैं, और किसी क्लास को हम सेटर आर्ग्यूमेंट्स या बीन्स की मदद से इनिशिएट करते हैं तो उसको हम सेटर बेस्ड डिपेंडेंसी बोलते हैं, ठीक है। हम चाहें तो एक दूसरे को मर्ज करके, ऐसा नहीं है कि अलग-अलग टाइप्स की डीआई यूज करेंगे, अगर कंस्ट्रक्टर यूज कर रहे हैं तो कंस्ट्रक्टर यूज करेंगे, सेटर यूज कर रहे हैं तो सेटर ही यूज कर रहे हैं, नहीं, दोनों को हम मिक्स करके भी यूज कर सकते हैं, बट ये गुड रूल नहीं है। कोड जो है हमारा वो क्लीनर होना चाहिए, डीआई प्रिंसिपल को फॉलो करना चाहिए और कम से कम कपलिंग होनी चाहिए, यानी लूज कपलिंग होनी चाहिए। अगर हम ऐसा करेंगे तो एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंसी और बढ़ेगी, इसलिए लूज कपलिंग को मेंटेन करने के लिए हम किसको यूज करते हैं, या तो कंस्ट्रक्टर को या फिर सेटर को, ठीक है। तो डीआई और डीआई के टाइप्स और आईओसी आप समझ गए होंगे, ठीक है। अब आईओसी आप समझ गए हो तो एक बार इसकी डेफिनेशन भी पढ़ लो। Inversion of Control क्या होता है, एक ऐसा प्रिंसिपल होता है किसका, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का, जो क्या करता है, ट्रांसफर कर देता है किसको, कंट्रोल ऑफ ऑब्जेक्ट्स को या फिर प्रोग्राम के किसी पोर्शन को किसको ट्रांसफर कर देता है, या तो किसी कंटेनर को या फ्रेमवर्क को, ठीक है। अब हमने क्या किया था अभी पिछले प्रोग्राम में, रामू ने अपने कंट्रोल को ट्रांसफर कर दिया था गीता के पास। सिमिलरली हमें न्यू वगैरह कुछ नहीं करना, हमने अपने कंट्रोल को ट्रांसफर कर दिया Spring Framework को, जिससे कि क्या हुआ, आईओसी वाला कॉन्सेप्ट यूज हुआ, ठीक है। तो आईओसी Inversion of Control, ठीक, डेफिनेशंस की क्लियर होगी। IOC is a principle in software engineering which transfer the control of object or portion of a program to container or framework. किसी भी कंट्रोल को किसी भी फ्रेमवर्क या कंटेनर को दे देना आईओसी होता है, ठीक है। हम इसको OOPs के कॉन्सेप्ट में मेनली ज्यादा यूज करते हैं। अब ये छो, छोटी सी इसकी वो है थ्योरी, इसको एक बार पढ़ लो। Spring IOC container is the core of Spring Framework, ठीक है। Spring Framework क्या होता है, इस कंटेनर पर, आईओसी कंटेनर पर ही काम करता है, ठीक है। ये ये है इसका कंटेनर, ये मोस्ट इंपोर्टेंट डायग्राम है, अगर आईओसी आएगा तो ये आपको डायग्राम बनाना ही पड़ेगा, ठीक है। It creates the object, configure and assembles their dependency, manage the entire entire life. ये करता क्या कंटेनर, ये डीआई को यूज करके कंपोनेंट्स को मैनेज करता है, जैसे कि जावा पोजो, इस मतलब बीन्स को ये एक तरह से जावा पोजो बोलते हैं। ये XML based, Java based, Java annotations होते हैं, मेटा डेटा, ये सारे मिलके हम किसको देते हैं, स्प्रिंग आईओसी कंटेनर को देते हैं, ठीक है। ये मतलब इन सब का कंट्रोल जो है इसने किसको दे दिया, स्प्रिंग को दे दिया। और स्प्रिंग का कंट्रोल किस पे कौन हैंडल करता है, आईओसी कंटेनर हैंडल करता है, ठीक है। इस इसमें यही लिखा हुआ है, आप डेफिनेशन में भी देख सकते हैं। ये क्या करता है, पोजो बीन्स के control, XML based control, Java based control, Java annotation का कंट्रोल, मेटा डेटा में कॉन्फ़िगर करके, बीन्स को कॉन्फ़िगर करके स्प्रिंग आईओसी कंटेनर को दे देता है। इसके अंदर जो है आईओसी का कॉन्सेप्ट यूज करके एक वर्किंग एप्लीकेशंस को हम प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। अब कुछ मेन फीचर्स हैं स्प्रिंग आईओसी के, वो देख लेते हैं। पहला है creating object for us. Same same बात है जो मैंने अभी आपको बोली, यहाँ पे हम अलग अलग ऑब्जेक्ट नहीं बना रहे न्यू की मदद से, ये हम अपना सारा काम किस पे छोड़ दे रहे हैं, आईओसी के ऊपर छोड़ दे रहे हैं। और पहला काम भी इसका यही है, पहला फीचर भी यही है कि ऑब्जेक्ट्स को क्रिएट करना किसके लिए, हमारे लिए। दूसरा काम है हमारे हमारे द्वारा जो ऑब्जेक्ट्स इससे क्रिएट करवाए गए हैं उनको मैनेज करना। तीसरा हमारे एप्लीकेशंस को हेल्प करना किसमें, कॉन्फ़िगर करने के लिए। और फोर्थ है मैनेजिंग हमारी डिपेंडेंसीज को मैनेज करना। तो एक तरह से देखो ये वॉशिंग मशीन का काम कर रही है क्या, बस इसमें हमें फर्स्ट सरफ डालना, दूसरा क्लॉथ डालना, बाकी जो जितने काम है मतलब सरफ और कपड़े डालने, बाकी काम अपने आप कर देगा, बटन दबाना है, ठीक है। एक तरह से आईओसी कंटेनर भी यही है कि हम अपने हाथों से कुछ भी न्यू की मदद से कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं बनाएंगे, उसको हम आपके द्वारा क्रिएट करवाएंगे, आपके द्वारा मैनेज करवाएंगे, आपके द्वारा अपने एप्लीकेशन कॉन्फ़िगर करवाएंगे और आप ही हमारी डिपेंडेंसी को मैनेज करोगे। आप कौन? Spring Framework, ठीक है। और किसकी मदद से करेगा Spring Framework? आईओसी के कंटेनर की मदद से करेगा, ठीक है। तो काफी डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट है ये Spring IOC, dependency injection, Spring core basics, but मैंने काफी इजी वे में आपको एक्सप्लेन किए हैं एग्जाम्पल की मदद से, फिगर की मदद से। तो जितने भी एग्जाम्पल हैं, जितने भी फिगर हैं, सबसे अच्छे से इनको प्रिपेयर कर लेना। पहला है स्प्रिंग आईओसी कंटेनर वाला, फिर है आपका ये एग्जाम्पल, थर्ड है आपका आर्किटेक्चर, फिर है फ्रेमवर्क, ठीक है। आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट टॉपिक हम कवर करेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक जरूर करें, काफी मेहनत लगती है सारे कॉन्सेप्ट को बिल्ड करने के लिए, तो इस एक बार कमेंट जरूर करें कि आपको कॉन्सेप्ट समझ में आए, एंड वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.